नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका डिवोटेड लर्नर्स पर। अभी हम जो चर्चा करेंगे वो Uttar Pradesh सरकार के द्वारा Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगीआदित्यनाथ जी के नेतृत्व वाली जो सरकार है, इस सरकार के द्वारा दूसरे कार्यकाल का जो पहला बजट वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए पेश किया गया है, उस पर चर्चा करेंगे, जिसे वित्त मंत्री सुरेश खन्ना जी के द्वारा पेश किया गया है। और इस बजट में अगर हम बात करें तो इस बजट में राज्य हेतु एक ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का लक्ष्य रखा गया है। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना जी के द्वारा पेश जो ये बजट है, इसमें छह लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अट्ठारह करोड़ संतानवे लाख रुपया रखा गया है। और इस बजट में मुख्य रूप से बुनियादी ढांचे, रोजगार सृजन, युवाओं और महिलाओं पर केंद्रित ये बजट है। बजट को की जो घोषणाएं हैं, उन घोषणाओं को लेकर अगर हम बात करें तो ये बजट जो है, इसके अंतर्गत जो चर्चाएं की गई हैं, वो चर्चाएं जो है वो कोविड नाइन्टीन के कारण जिन बच्चों ने अपने माता-पिता को खो दिया है, उनकी शिक्षा एवं सुरक्षा हेतु यूपी सीएम बाल सेवा योजना शुरू करने की पहल की गई है। इस योजना के तहत ऐसे बच्चों को पच्चीस सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे जिनके माता-पिता कोविड में मृत हो चुके हैं। बजट में अगले पांच वर्षों में चार लाख नौकरियां प्रदान करने की बात की गई है। कहा गया है कि हम अगले पांच वर्षों में चार लाख नौकरियां प्रदान करेंगे Uttar Pradesh के युवाओं के लिए। और राज्य में अगले पांच साल में दो करोड़ स्मार्टफोन और टैबलेट जो हैं वो बांटे जाएंगे। इसके अलावा आयुष्मान कार्ड हेतु पाँच सौ साठ करोड़ रुपए तथा आयुष्मान भारत योजना के लिए दो सौ पचास करोड़ रुपए जो है वो आवंटित किए गए हैं। महिला उत्थान, सूक्ष्म एवं लघु उद्योग क्षेत्र में मिशन शक्ति कार्यक्रम के अंतर्गत महिलाओं की सुरक्षा एवं सशक्तिकरण तथा कौशल विकास के लिए बीस करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित है। विकलांगों के लिए तीन सौ रुपए से बढ़ाकर एक हजार रुपए प्रति माह करने की जो है वो बात की गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो प्रदेश में सौ इनक्यूबेटर तथा दस हजार स्टार्टअप स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के लिए छह सौ पचास करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। और बजट में ऐसा कहा गया है कि Uttar Pradesh में कुशीनगर और कुशीनगर के साथ अयोध्या में इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो शुरू हो जाएगा और इसके शुरू करने होने के बाद Uttar Pradesh देश का पहला ऐसा प्रदेश बन जाएगा जहां पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। इसके अलावा पांच साल में चार लाख रोजगार, वाराणसी और गोरखपुर में मेट्रो ट्रेन, वृद्धा पेंशन एक हजार रुपए, पचहत्तर जिलों में खेलो इंडिया कार्यक्रम शुरू करने की, ये सारी चर्चाएं जो है वो बजट में की गई।
बजट के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, और बजट के बारे में जब हम जानें तो ये बजट क्या होता है, तो दोस्तों बजट जो है वो एक वित्त वर्ष के दौरान समस्त राजस्व के आय एवं व्यय के ब्यौरे का बजट है। भारतीय संविधान में कहीं भी बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है। हालांकि संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार सरकार प्रतिवर्ष आगामी वित्तीय खर्च हेतु आय एवं व्यय का लेखा जोखा प्रस्तुत करती है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट जो है वो आर के षणमुखम चेट्टी के द्वारा 26 नवंबर 1947 को प्रस्तुत किया गया। तो दोस्तों ये रहा Uttar Pradesh के बजट और बजट के संदर्भ में आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बातें। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि यहाँ आने वाले अन्य विषयों के जो भी आपके क्रैश कोर्स हों, आपको डेली करंट अफेयर्स हों और जो भी अतिरिक्त जानकारियां हैं वो आपको मिले। एनसीईआरटी के कोर्सेज भी हम बहुत ही जल्दी स्टार्ट कर रहे हैं, जिससे कि स्कूल जाने वाले बच्चे या अन्य परीक्षाओं की तैयारी करने वाले बच्चों को भी बहुत लाभ मिलेगा। दोस्तों हमारा मुख्य उद्देश्य है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को जो है वो भारत के कोने-कोने तक पहुंचाना है, जो कि आपके सहयोग के बिना बहुत ही मुश्किल है। तो आप अपना सहयोग बनाए रखें और इस चैनल को जो है वो अपने आसपास के जितने भी सिक्स क्लास से लेकर ऊपर तक के किसी भी परीक्षा की तैयारी करने वाले बच्चे हैं वहां तक इसको जरूर पहुंचाएं, जिससे हमारा ये प्रयास होगा कि डिवोटेड लर्नर्स एक ऐसी पीढ़ी को सामने लेकर आए जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के से वंचित है। तो इसमें हमारा सहयोग कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।